सो, आज मैं ट्राई करने वाली हूँ Swiss Beauty का eyebrow and gel eyeliner two in one है। इनकी outer packaging and inner packaging दोनों ही बहुत ही लग्जरी लुक दे रही है। साथ ही साथ आप देखोगे तो प्रोडक्ट भी काफ़ी लग्जरी लुक दे रहा है। मैं इनकी पैकिंग से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हूँ। मुझे ये टू इन वन की जो पैकेजिंग है वो बहुत ही ज़्यादा क्यूट लगी है एंड लग्जरी भी। फर्स्ट ओपन करते ही आ जाता है हमारा eyebrow powder जो कि बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है। एंड नीचे की तरफ ओपन करने पे हमें मिल जाता है हमारे gel eyeliner. साथ ही साथ ये लोग ने एक ब्रश भी प्रोवाइड किए जिसमें एक एंगल ब्रश है एंड एक सिंपल ब्रश है। So let's try this product. मैंने यही वीडियो में ट्राई की हूँ एंड रिजल्ट भी आपके सामने ही है। मैंने सोची क्यों ना इसको ट्राई करते हुए ही आपको डायरेक्ट रिव्यू दे दूँ। मैंने ये प्रोडक्ट फर्स्ट टाइम ट्राई की हूँ एंड सीरियसली गाइज मुझे ये प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। मुझे कुछ ऐसा चाहिए था जो कॉम्पैक्ट हो, ईजिली कैरी कर सकूँ मैं कहीं भी और ज़्यादा प्रोडक्ट बड़ा ना हो, कहीं ट्रैवल में भी जाओ तो बहुत ही आसानी से ये कैरी कर सकते हो। तो जैसे कि आप देख सकते हो मुझे फर्स्ट टाइम में बहुत ज़्यादा पसंद आया और जैसे ही मैंने इसको अप्लाई की ना, इतना स्मूथ टेक्सचर था इसका, जैसे ही मेरे फेस से वाव आपने जो देखा है ना वो सच में वाव है। आई I mean mean, मुझे ये प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा पसंद आया क्योंकि इसका जो टेक्सचर है वो काफ़ी स्मूथ है। ये पाउडर होके भी इतना स्मूथ होगा मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था। So I was so surprise. काफ़ी सटल लुक दे रहा था मुझे, लाइक डेली वेयर में आप इसको इजीली वेयर कर सकते हो। बहुत ही लाइट वेट है, लाइक को लगेगा ही नहीं कि आपने कुछ अप्लाई भी किया हुआ है। सो, अब बारी है हमारे जेल लाइनर की और जब मैंने इसको अप्लाई की ना, बाय गॉड बहुत ही ज़्यादा स्मूथ टेक्सचर था। जो पाउडर का स्मूथ टेक्सचर था आईब्रो के लिए वो ही जेल लाइनर का तो उससे भी ज़्यादा स्मूथ था। मैं बहुत कम क्वांटिटी लेके अप्लाई कर रही थी बट अगर बहुत ज़्यादा ले दी ना तो बहुत ईजीली ब्लेंड हो जाता, बट मुझे ज़्यादा डार्क नहीं चाहिए था इसलिए मैंने लाइनर को लाइट रखते हुए पूरे में अप्लाई की हूँ। बट सीरियसली ये प्रोडक्ट ने मुझे बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज कर दिया है। सुपर पिगमेंटेड है, वाटर प्रूफ है एंड स्मच प्रूफ आईलाइनर है। सो, मैंने सोची क्यों ना एक टेस्ट कर लेते हैं और आपको भी दिखा देती हूँ कि ये सच में water proof and smudge proof भी है या नहीं। एंड गाइस सीरियसली ये काफ़ी इजीली ब्लेंड हो जाता है एंड इसमें नॉन फ्लेकी फॉर्मुलेशन है जो कि बहुत ही क्विकली ड्राई हो जाता है एंड ये 24 आवर्स लॉन्ग लास्टिंग भी है। सो, आप इसको एज ए kajal भी अप्लाई कर सकते हो बट मुझे kajal पसंद नहीं है इसलिए मैंने नहीं की हूँ। सो, चलो मैं आपको टेस्ट करके बता देती हूँ। यहाँ पे पहले मैं eyebrow filler लेके लगा लूँगी एंड आईलाइनर भी लगा लूँगी। उसके बाद मैं थोड़े से पानी के ड्रॉप्स लेके इसके ऊपर टेस्ट करने वाली हूँ कि ये सच में वैसा है कि नहीं। यहाँ पे मैंने थोड़े से पानी के ड्रॉप्स डाली और देखी तो ज़रा भी ये स्मज नहीं हुआ है। ये सच में वाटरप्रूफ है, स्मज प्रूफ भी है। तो ये वाटरप्रूफ एंड स्मज प्रूफ दोनों ही है। अगर आपने भी ये प्रोडक्ट ट्राई किया हुआ है तो आप भी ज़रूर बताना कमेंट में मुझे कि आपको ये प्रोडक्ट कितना पसंद है, क्योंकि मैंने तो ये फर्स्ट टाइम ट्राई की और फर्स्ट टाइम में जो इसका इंप्रेशन था मेरे लिए तो बहुत ही ज़्यादा ऑसम था। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर भी करना एंड कमेंट भी करना। सो या मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.